अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो बड़ी ही अहम होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे judicial review के बारे में। सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन को देखेंगे, फिर इसकी डेफिनेशन और मीनिंग को, फिर इसकी काइंड्स और लास्ट पर इसके पर्पसेस। लेकिन वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड बटन को दबा के सब्सक्राइब करें। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके इंट्रोडक्शन के बारे में। जो पाकिस्तान का लीगल सिस्टम है वो प्रेजेंट करता है two types of judicial review, जो कि वैलिड भी हैं, इसके साथ साथ कॉन्स्टिट्यूशनल भी हैं और ये रिटन फॉर्म में मौजूद भी हैं, यानी कि स्टेचुएट्स हैं और ये एनफोर्स्ड होते हैं थ्रू लीगल सिस्टम। सबसे पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि judicial review का मतलब क्या है, इसका मीनिंग क्या है। जो कोर्ट्स होती हैं उनके पास इनको कंट्रोल करने यानी पब्लिक अथॉरिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए कोई डॉक्ट्राइन होती है, कोई तरीकाकार होता है जिसे हम judicial review कहते हैं। मतलब अगर सिंपल अल्फाज में बोलूं तो पब्लिक अथॉरिटीज़ के पास लीगल पावर होती है, लेकिन जो कोर्ट है ये judicial review करती हैं, मतलब कि लीगल पावर से भी अबव पावर यूज़ करके जो लीगल पावर में जो कमी कोताही रह गई होती है उसे करेक्ट करती है। अब judicial review कोई बाहर से आके बंदा नहीं करता, बल्कि कोर्ट्स इसे खुद करते हैं। judicial review मतलब कि जजमेंट भी खुद देते हैं, प्रेसिडेंट भी खुद बनाते हैं और इसके बाद judicial review भी खुद ही करते हैं। लेकिन इसका प्रोसीजर बिल्कुल अलग होता है, वो हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। तो जो पहली टाइप है वो ये है कि all courts have their general power, मतलब कि हर जो कोर्ट है उसकी जनरल पावर, जहाँ तक उसकी टेरिटरी है वहाँ तक उसकी पावर फैली होती है, जहाँ तक वो अपने रूलिंग देती है, अपने जजमेंट्स देती है, तो उसको रिव्यू करना ये पहली रिव्यू की टाइप है जिसे हम जुडिशियल एक्शंस कहते हैं। दूसरी काइंड है review of administrative and legislative actions. Administrative and legislative actions क्या होते हैं कि या हमने उसे इलेक्ट किया हो या वो अपॉइंट हुआ हो, यानी कि जिसे हमने इलेक्ट किया है उसने उसे अपॉइंट किया हो। मिसाल के तौर पर हमने प्राइम मिनिस्टर को इलेक्ट किया और उसने आगे अपनी कबीना बनाई तो उसने उन्हें अपॉइंट कर लिया, तो इसका जब रिव्यू होगा, जो judicial review होगा, तो ये कहलाएगा एडमिनिस्ट्रेटिव एंड लेजिस्लेटिव एक्शंस। अगर आपको अभी भी समझ नहीं आई तो इसकी डेफिनेशन से समझने की कोशिश करते हैं। ये जो जुडिशियल सिस्टम है ये एक रिव्यू करता है एग्जीक्यूटिव का, लेजिस्लेशन का और एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस का, जो कि रिव्यू होता है जुडिशरी से। आगे हम बात करते हैं इसकी काइंड्स के बारे में। सबसे पहली काइंड आती है स्पेसिफिक स्टेचुएटरी रिव्यू, जिसमें जो है बड़े अहम कानून आ जाते हैं, सारे स्पेसिफिक जो कानून हैं वो आ जाते हैं, जैसे कि रेंट लॉज आ जाते हैं, लेबर लॉज आ जाते हैं, लैंड लॉज आ जाते हैं, ये सारे स्पेसिफिक हैं। दूसरी काइंड आती है जनरल स्टेचुएटरी रिव्यू, जिसमें जनरल मतलब कि तमाम पब्लिक के लिए जो कि डिक्लेरेशन आ सकता है कि ये प्रॉपर्टी बच्चे को चली गई जबकि उसकी बीवी को जानी चाहिए थी, कुछ ऐसे जो सारे कवानीन हैं हर बंदे के लिए, कॉमन पर्सन के लिए, और कॉमन लॉ के मुताबिक इनके केस रिव्यू हो जाते हैं। तीसरी काइंड है इसकी नॉन स्टेचुएटरी रिव्यू, मतलब कि ये स्टेचुएट में ऐड नहीं बल्कि कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड है। जैसे कि केस आता है जेंडर का, रेस का, या किसी और तरीके का जो कि नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे होता है, तो उसका जो फैसला होता है वो नॉन स्टैचुएटरी रिव्यू से होता है। और लास्ट पर हम बात करते हैं पर्पसेस ऑफ judicial review. सबसे पहला इसका पर्पस है मेंटेनिंग चेक्स एंड बैलेंस, मतलब कि जो judicial review है उसका जो सबसे पहला पर्पस है वो है पब्लिक अथॉरिटीज़ जो है उनको चेक करना कि वो लॉ के मुताबिक काम कर रही हैं या नहीं कर रही। ये हर शहरी को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है स्टेट के अगेंस्ट, मतलब कि स्टेट अपनी पावर का कुछ गलत यूज ना करे कि वो जो शहरी है उसके ज़मरे में आ जाए, उसकी कैद में आ जाए। Judicial review rule of law provide करती है, मतलब कि रूल ऑफ लॉ, लॉ सबसे आला, जो कानून है वो सबसे आला। अगर judicial review नहीं होगा तो कोई भी जज अगर अपनी मनमानी करता है तो उसे कोई पकड़ नहीं सकेगा और रूल ऑफ लॉ नीचे आ जाएगा।
दूसरा पर्पस है जुडिशियल इंडिपेंडेंस, जिसमें साफ साफ वर्ड से ही आपको पता चल रहा होगा इंडिपेंडेंस, आज़ादी, जुडिशियल आज़ादी, यानी कि अदलिया के जो जज हैं उनकी आज़ादी बहुत ज़रूरी है judicial review के लिए। जो जुडिशरी के जज हैं वो विदाउट फियर ऑफ फेवर हो, मतलब कि नेपोटिज्म नहीं होनी चाहिए कि ये हमारा बंदा है और इसने ये क्राइम किया है लेकिन आप इसे रिहा कर दें। दूसरे नंबर पे पॉलिटिकल प्रेशर नहीं होना चाहिए किसी भी जज के ऊपर। तीसरा पर्पस आता है इसकी एलिजिबिलिटी, मतलब ये कहां तक एलिजिबल है। सबसे पहले ये गवर्नमेंट की judicial review भी कर सकता है, पब्लिक बॉडीज की भी और रेगुलेटर्स की भी, रेगुलेटर इंडस्ट्रीज वगैरह। तो ये देखा ये जाता है कि ये जो पावर वाले हैं, लीगल पावर जिनके पास है, इनसे कोई शख्स मुतासर तो नहीं हुआ, अगर हुआ है तो उसे इंसाफ मिलना चाहिए judicial review के जरिए। अगला पर्पस आता है एक्सेसिबिलिटी एंड अफोर्डेबिलिटी, मतलब कि जो judicial review है उसके रास्ते में ज्यादा हर्डल्स तो नहीं है, उसका प्रोसीजर आसान तो है ताकि हर बंदे तक उसकी रसाई मुमकिन हो सके। और कोई अगर ऐसा शख्स भी है जिसके पास फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं है तो कोर्ट उसे खुद फाइनेंशियल सपोर्ट करती है कि आप अपना जो केस है उसका judicial review करवाएं। अगले नंबर पे आता है स्कोप, कि judicial review का स्कोप क्या है। सबसे पहले तो ये पब्लिक बॉडीज के judicial review करती है, उसके बाद पॉलिटिकल पार्टीज अगर है तो उनका भी judicial review करता है, जैसे हमने पूरी वीडियो में बात की। और जैसे जैसे स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटीज बढ़ती जाएंगी इसी तरह judicial review का जो सर्कल है वो भी एक्सपेंड करता जाएगा। उसके बाद आता है इफेक्टिव रेमेडीज। रेमेडीज का मतलब होता है राइट्स, मतलब कि अगर judicial review में कोई केस जाता है तो उसका डिसीजन जो होगा उसका मतलब ये नहीं कि आने वाला जो केस सेम होगा उसका डिसीजन भी सेम हो जाएगा, नहीं, बल्कि उसमें जो एविडेंस है, उसके जो तमाम सबूत है उसको नजर में रखते हुए उसका डिसीजन हमेशा अलग होगा। और जजेस के पास एक रेंज तक रेमेडीज होती हैं, राइट्स होते हैं, ताकि वो जो पूरा मुल्क है उनको इंश्योर करवा सके जस्टिस का। तो गाइज ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो या वीडियो की समझ आ गई तो वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। शुक्रिया।